हेलो स्टूडेंट, नमस्कार। सो, इस वीडियो के अंदर में बेटा हम लोग अपने पास में रिवाइज करने जा रहे हैं अपने एक बहुत ही छोटे और बहुत ही आसान चैप्टर से, जिसका नाम है बेटा bonus and right issue. The one of the one of the smallest chapters हम कहते हैं अपने सिलेबस के अंदर में। और इस पर्टिकुलर चैप्टर की जो बेटा वेटेज रहती है इवन इन द एग्जामिनेशन, वो not more than five marks है। देखिए क्वेश्चन भी हर बार पेपर में नहीं आता, बट जब आता है तो ये एक्चुअली वो बोनस मार्क्स है पांच नंबर के। सो हम फटाफट से इस चैप्टर को रिवाइज करेंगे ताकि हमारे पांच नंबर तो पक्के हो गए, बाई चांस पेपर के अंदर क्वेश्चन आया सो ये आपके पास वीडियो आपके उस पांच नंबर को सिक्योर कर देगी। बेटा सबसे पहले बात आती है हमारे पास में what exactly is the bonus issue. Now bonus issue का मतलब होता है जब आप फ्री ऑफ कॉस्ट शेयर देने की बात करें, बट जब हम बारीकी से पढ़ते हैं बेटा तो there are two types of bonus issue. सबसे पहले होता है बेटा एक फुली पेड बोनस शेयर्स को अपनी तरफ से देना, कंपनी के द्वारा फुली पेड बोनस शेयर देना। फुली पेड बोनस शेयर दिए जाते हैं only to the fully paid shareholders, which is as per section 63 of the Companies Act 2013. Let's say existing capital हमारी दो लाख शेयर्स ऑफ 10 ईच है और कंपनी स्कीम लेके आई है, क्वेश्चन अलग अलग प्रकार से स्कीम देगा, one for every four, two for every five ऐसे करके, तो वन फॉर एवरी फोर है। तो यहाँ पे बोनस की स्कीम दे रखी है वन फॉर एवरी फोर, तो टोटल बोनस शेयर्स कितने बने टू लाख का वन बाय फोर फिफ्टी थाउजेंड, और वैल्यू कितनी आई fifty thousand into ten five lakh rupees. तो फाइव लाख के अमाउंट का बोनस का अमाउंट बनता है। ये एक पहले प्रकार का जहां फुली पेड बोनस शेयर जाते हैं to the fully paid share holders. एक दूसरा होता है बेटा, फायदा ही तो देना है, तो हमने क्या किया, पार्टली पेड शेयर्स को फुली पेड में कन्वर्ट कर दिया बिना पैसे मंगाए। सो हमने फाइनल कॉल के पैसे मंगाए लेट से, और हमने बोला तुम बिना फाइनल कॉल के पैसे दिए, तुम्हारा शेयर हमने फुली पेड अप कर दिया, तो वो भी तो एक तरीके का फायदा ही है शेयर होल्डर्स को। Yes sir. So converting the partly paid shares into fully paid, which is governed by regulation 39 of table F. Existing capital let's say 2 lakh shares of 10 each है, 10 8 पेड अप है, तो दो रुपए की फाइनल कॉल हमने बेसिकली बिना मंगाए पैसे दिए उनको फुली पेड अप कर दिया। सो, अभी कैपिटल सोलह लाख की, सिक्सटीन लाख, टू लाख इंटू एट, और बोनस कितना हो गया टू लाख इंटू टू के हिसाब से फोर लाख। बेटा मेन चीज आती है जब आप बोनस देते हैं तो आपके पास पैसा तो आना ही रहा ना, पर शेयर कैपिटल बढ़ानी है, क्रेडिट शेयर कैपिटल को करना है, डेबिट किसको करोगे सर, रिजर्व्स को, that is your capitalisation of profit सही बोलते हैं। सवाल उठा कौन से रिजर्व्स को यूज करना है, दैट इज योर सोर्सेज क्या क्या है। तो बेटा फुली पेड बोनस शेयर देने के लिए हमारे तीन सोर्सेज बोले गए हैं सेक्शन 63 के द्वारा। सबसे पहले आते हैं सीआरआर, कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व, जो क्रिएट होता है जब आप प्रेफरेंस शेयर्स को रिडीम करते हैं, जब आप इक्विटी शेयर्स को बाय बैक करते हैं, तो उस रिजर्व का इकलौता मकसद होता है for the issuing fully paid bonus shares, तो वो इस्तेमाल किया जाता है, बहुत ही स्पेशल रिजर्व है ये। फिर आता है बेटा सिक्योरिटीज प्रीमियम, जो सिक्योरिटीज प्रीमियम सेक्शन 52 जिसकी यूसेज आता है। पर बेटा आपके पास में यहाँ पे एक छोटा सा पॉइंट आता है कि जो लिस्टेड कंपनीज होती है as per the SEBI regulations, वो सिर्फ सिक्योरिटीज प्रीमियम इन कैश को ही यूज कर सकती है। सर इन कैश का मतलब बेटा जैसे आपने शेयर्स इशू किए थे कैश में, आपको पैसा आया था, दस वाला शेयर पंद्रह भी इशू किया तो पांच रुपए प्रीमियम है, वो तो कैश में रियलाइज हुआ। पर मान लो आपने बिल्डिंग खरीदी, मशीनरी खरीदी, वहां पे शेयर्स अगर प्रीमियम पे इशू किए थे तो वो तो नॉन कैश है ना, क्योंकि वहां बिल्डिंग मशीनरी आ रहा है। तो अब लिस्टेड कंपनीज के केस में आपके पास सेबी की रेगुलेशन के हिसाब से वो सिर्फ इन कैश वाला यूज कर सकते हैं, नॉन कैश यूज नहीं कर सकते, अदर देन कैश यूज नहीं कर सकते हैं। अनलिस्टेड कंपनी कोई भी यूज कर सकती है। और एक होते हैं फ्री रिजर्व।
फ्री रिजर्व वो है which are available for distribution of dividend, general reserve, PNL, आपका dividend distribution reserve, all these are free reserve जिनसे आप डिविडेंड इजीली बांट सकते हैं। इसमें बड़ा क्लियरली आता है बेटा, रीवैल्यूएशन रिजर्व फ्री रिजर्व की परिभाषा में नहीं आता तो उसे आप इस्तेमाल नहीं कर सकते। बहुत क्लियरली भी सेबी रेगुलेशन हर जगह लिखा गया है। ये एक नोशनल रिजर्व होता है, इसे इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। और जब आप partly into fully paid share के लिए यूज करते हैं तो वहां पे सिर्फ फ्री रिजर्व यूज कर सकते हैं। वहां आप अपने पास बेटा सीआरआर और सिक्योरिटी प्रीमियम का इस्तेमाल नहीं कर सकते। कब? जब पार्टली इंटू फुली वाला बोनस था। फुली पेड बोनस वाले में सीआरआर सिक्योरिटी प्रीमियम यूज हो सकता है, ठीक है ना सर। इसको थोड़ा और आसान परिभाषा से, सीआरआर देखिए दो तरीके थे, फुली पेड बोनस शेयर देना या कन्वर्टिंग पार्टली इंटू फुली। तो ये सीआरआर यहां यूज हो सकता है, यहां नहीं हो सकता। सिक्योरिटी प्रीमियम इन कैश यहां हो सकता है, विदाउट कैश यूज नहीं हो सकता, but that is only for listed company. अगर मैं बेटा बोलूं तो ये सिर्फ लिस्टेड कंपनी के लिए है, अनलिस्टेड वाला तो दोनों यूज कर सकता है अगर अनलिस्टेड कंपनी है, यहां पे यूज ही नहीं हो सकता। फिर फ्री रिजर्व में बेटा हमें यहां पे बोलते हैं कैपिटल रिजर्व जो इन कैश वाला होता है उसे हम फ्री रिजर्व मानते हैं तो उसे यूज कर लेते हैं। इन कैश का मतलब मान लो आपने फिक्स एसेट को बेचा और उसका प्रॉफिट आप पीएनएल में नहीं लेके गए, आपने कैपिटल रिजर्व में दिखाया था, तो वो इन कैश है क्योंकि फिक्स एसेट को जो बेचा था वो प्रॉफिट आपको कैश में आया, सो वो हमारा फ्री रिजर्व माना जा रहा है, इसलिए उसका इस्तेमाल हो सकता है, तो capital reserve in cash use हो जाएगा। विदाउट कैश यूज नहीं हो सकता, जैसे रिवैल्यूएशन रिजर्व है वो विदाउट कैश है ना, पैसा थोड़ा है, तो that can not be use, वो नोशनल है, वो नहीं यूज हो सकता। General reserve, revenue reserve, PNL, surplus, all these are free reserve, तो ये यूज हो सकते हैं। सो, अब यहाँ पे एक छोटा सा पॉइंट आता है बेटा, अगर क्वेश्चन साइलेंट होता है तो वी जनरली अज्यूम कि सिक्योरिटीज में हम इन कैश है, तो वो चाहे कंपनी फिर लिस्टेड है, नॉन लिस्टेड है, मतलब अनलिस्टेड है, आप अपने पास यूज कर पाएंगे। पर कैपिटल रिजर्व अगर अकेला लिखा है तो हम जनरली उसे विदाउट कैश एज्यूम करते हैं, तो हम उसे इस्तेमाल नहीं करेंगे अगर कुछ नहीं लिखा। तो कैपिटल रिजर्व के बारे में क्वेश्चन को बताना पड़ेगा कि वो इन कैश पोर्शन कितना है, तो ही आप उसे यूज कर पाएंगे, वरना आप यूज नहीं करेंगे, ठीक है ना। और हम एक सीक्वेंस से करते हैं क्योंकि ये यूसेज के हिसाब से है। पहले सबसे पहले आप सीआरआर यूज करेंगे, रीजन बीइंग क्योंकि वो सबसे रिस्ट्रिक्टेड है, फिर आइडली सिक्योरिटीज और फिर फ्री रिजर्व्स आ जाते हैं, ठीक है ना, वो आप उनमें जैसे मर्जी यूज कर सकते हैं। और कन्वर्टिंग पार्टली इनटू फुली में तो है ही फ्री रिजर्व, वहां तो बात ही नहीं आती, वहां तो सीआरआर सिक्योरिटी की। What are the journal entries pass? तो जर्नल एंट्रीज में बेटा हम सीधा रिजर्व्स टू कैपिटल नहीं करते, थोड़ा सा ब्रेक करके दिखाते हैं। तो issuing fully paid bonus shares में बैठे बेटा रिजर्व्स आपके डेबिट हुए, सीआरआर सिक्योरिटी में इन कैश वाला, कैपिटल रिजर्व इन कैश वाला, ठीक है, जो हमने अभी सीखा। General reserve PNL to bonus to share holder, तो हमने ये बताया कौन कौन से रिजर्व यूज हो रहे हैं, किस पर्पस के लिए, जो बोनस देना है। और जब बोनस शेयर एक्चुअली में इशू कर दिया तो bonus to share holder to equity share capital, तो ये दो एंट्रीज में स्प्लिट होता है। और पार्टली इनटू फुली के अंदर बेटा क्या होता है सर, पार्टली इनटू फुली में क्या होता है, पहले फाइनल कॉल ड्यू करी तो share final call to share capital. अब फाइनल कॉल रिसीव तो हो नहीं रही, रिजर्व्स यूज हो रहे हैं, तो रिजर्व्स यूज हुए कौन से, सिर्फ फ्री रिजर्व्स।
यहाँ पे सीआरआर सिक्योरिटी में तो आ ही नहीं सकता, तो कैपिटल रिजर्व इन कैश वाला है, जनरल रिजर्व या PNL to bonus to share holder, और फिर bonus to share holder to share capital नहीं है, शेयर फाइनल कॉल है। क्यों? क्योंकि शेयर कैपिटल तो पहली एंट्री में ही क्रेडिट हो चुका है। तो नेट एंट्री जो बनेगी ना, चाहे इधर दो डाली उधर तीन डाली, आपकी नेट एंट्री यही है, रिजर्व्स कम हो रहे, कैपिटल बढ़ रही है, नेट एंट्री यही है। सर क्वेश्चन भी करा दीजिए। लो बेटा एक क्वेश्चन करते हैं, जिस टाइप का क्वेश्चन हमारे पास आता है। एक्सट्रैक्ट दे रखा है बेटा बैलेंस शीट का एक्स लिमिटेड का थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी का, ऑथोराइज दे रखी है, इशू सब्सक्राइब में थर्टी थाउजेंड प्रेफरेंस शेयर है टेन ईच वाले फुली पेड, वो तीन लाख के, और थ्री सिक्सटी आपके पास बेटा हमारे क्या है, हमारे इक्विटी शेयर्स भी दिए हुए, थ्री लाख इक्विटी शेयर्स है सिक्सटी थाउजेंड टेन वाले, पर ये एट पेड अप है तो ट्वेंटी एट एटी के। रिजर्व सरप्लस में ये सारे रिजर्व दिए हुए। कह रहे एक अप्रैल को कंपनी ने फाइनल कॉल मंगाई दो रुपए की थ्री सिक्सटी शेयर्स पे, और एक कॉल मनी रिसीव हो गई है, तो पैसा आ रहा है, रिसीव हो रही है कैश में, ठीक है ना। उसके बाद कंपनी ने डिसाइड किया रिजर्व्स को कैपिटलाइज करेंगे बोनस के तौर पे one for every four shares held. कह रहा है सिक्योरिटीज प्रीमियम में एक लाख में जुड़ा है प्रीमियम ट्वेंटी थाउजेंड का उन शेयर्स का जो वेंडर को दिए थे फॉर मशीनरी के लिए, तो ट्वेंटी थाउजेंड नॉन कैश हो गया, तो बाकी यानी कि इन कैश हो गया। जर्नल एंट्रीज डालिए आपके पास और एक्सट्रैक्ट बना दीजिए बैलेंस शीट का आफ्टर bonus issue. तो पहले जर्नल एंट्रीज और फिर बैलेंस शीट। अब यहाँ पे बेटा सबसे पहले क्या होगा, फाइनल कॉल मंगाई जाएगी आपके शेयर्स पे, क्योंकि शेयर्स हमारे क्या है बेटा, पार्टली पेड अप है, तो पहले फाइनल कॉल ड्यू करके रिसीव होगी जो उसने बोला है। तो थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड शेयर्स है और दो रुपए की आपकी कॉल है, तो पहले क्या हुई, share final call to share capital seven twenty, three lakh sixty thousand into two, और रिसीव हुई तो bank to share final call seven lakh twenty thousand, वो ड्यू हुई और रिसीव हुई। अब आता है बोनस। अब बेटा बोनस के लिए आपके इक्विटी शेयर्स क्या फुली पेड अप हो गए? यस सर, और उनका अमाउंट है थर्टी सिक्स लाख, उनका अमाउंट है thirty six lakh. One for every four की स्कीम है, वन फॉर एवरी फोर की बेटा आपकी स्कीम आ रही है, तो थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड शेयर्स है और ये हम फुली पेड फुली पेड को दे सकते हैं, तो थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड का वन बाय फोर कितना हो गया सर, नाइन्टी थाउजेंड बोनस शेयर्स, और नाइन्टी थाउजेंड मतलब अमाउंट के हिसाब से हो गया बेटा नाइन लाख का बोनस का अमाउंट हो गया। अब इसके लिए आप किस किस को यूज करेंगे सर, सीआरआर यूज होगा? यस बिल्कुल होगा। सिक्योरिटीज में यूज होगा? यस होगा, पर उसमें ट्वेंटी थाउजेंड बेटा नॉन कैश है जो वेंडर को दिया था मशीनरी के लिए, तो नॉन कैश हो गया, तो हम तो सिर्फ इन कैश करेंगे, क्योंकि अब ऑब्वियसली क्वेश्चन का रेलिवेंस तो तभी आएगा जब आप इसे क्या मान रहे हैं अपने पास में, एक तरीके से क्वेश्चन साइलेंट है तो लिस्टेड कंपनी होगी, तो वो सिर्फ अपने पास में कैश वाला अपने पास यूज कर सकता है। तो ये वन लाख में से कितना होगा, सिर्फ एटी थाउजेंड हमारे पास, तो टू फोर्टी आपका सीआरआर हुआ। सिक्योरिटीज भी हम आपका वन लाख में से बेटा ट्वेंटी यूज नहीं हो पाया, तो सिर्फ कितना यूज हुआ हमारे पास में एटी। जनरल रिजर्व यूज हो गया बेटा पूरे का पूरा थ्री सिक्सटी, तो वो थ्री सिक्सटी आ गया। अब टोटल में है नौ लाख, तो बाकी पीएनएल बैलेंसिंग फिगर हो गया। आप जनरल रिजर्व और पीएनएल में जैसे मर्जी कर सकते हो वैसे, पर एक जनरली स्टूडेंट के लिए आसान हो जाता है अगर वो सीक्वेंस में यही फॉलो करता है कि कैपिटल रिजर्व इन कैश अगर है, जनरल रिजर्व है और फिर पीएनएल, इजी हो जाता है। आप सीक्वेंस जैसे मर्जी कर सकते हैं। तो ये पीएनएल हो गया टू ट्वेंटी, और फिर bonus to share holder to equity share capital nine lakh.
तो रिजर्व्स कम हुए आपके पास और बोनस आया और बोनस टू कैपिटल। अब बेटा आपके पास क्वेश्चन क्या मांगता है, साथ में बैलेंस शीट का एक्सट्रैक्ट। तो बैलेंस शीट का एक्सट्रैक्ट कैसे बनता है, आप नोट अपने पास दो ही बनते हैं यहाँ पे, एक शेयर कैपिटल का, एक आपका रिजर्व सरप्लस। तो शेयर कैपिटल में ऑथराइज तो बेटा अपने पास जो दिखानी है वो तो फिफ्टी थाउजेंड प्रेफरेंस शेयर है एज इट इज पांच लाख के, यस सर वो आपके फिफ्टी थाउजेंड आ गए। आपके इशूड कितने थे प्रेफरेंस के, थर्टी थाउजेंड थे, वो एज इट इज थर्टी थाउजेंड ही है, तो वो थर्टी थाउजेंड ही है प्रेफरेंस वाले। तो अब इक्विटी में थोड़ा सा ध्यान से, इक्विटी के पहले मैं इशू डालता हूं बेटा, थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड शेयर थे, पार्टली पेड थे, फाइनल कॉल मंगाई, पूरे हो गए और आपने बोनस दिया, तो थ्री सिक्सटी प्लस नाइनटी कितने हो गए, साढ़े चार लाख। तो आपके ये आगे साढ़े चार lakh, four lakh fifty thousand share of ten each fully paid, forty five lakh. आपको यहाँ पे शेड्यूल थ्री की रिक्वायरमेंट के हिसाब से ये बताना अनिवार्य है, कंपलसरी है, जरूरी है कि कितने शेयर्स बोनस के, other than cash bonus shares ये बताने पड़ते हैं। तो बेटा आप इसमें लिखेंगे ninety thousand shares issued by way of bonus, examiner इसका नंबर रखते हैं इस डिस्क्लोजर का। अब प्रॉब्लम एक छोटी सी आ गई, ये हमारी फोर्टी एट लाख की टोटल तो होगी इशूड सब्सक्राइब, हमारी ऑथराइज बेटा क्वेश्चन में चार लाख थी, क्या आप चार लाख दिखाएंगे? सर नहीं सर, ऑथराइज कम थोड़ी ना हो सकते। तो बेटा इवन कंपनी को सारी लीगल फॉर्मेलिटीज ऑथराइज की इंक्रीज की पूरी करनी पड़ती है बोनस से पहले, क्योंकि आपका इशू सब्सक्राइब यहाँ पे आगे चली गई तो वो ऑथराइज से ज्यादा कैसे चली जाएगी जब तक ऑथराइज नहीं बढ़ाओगे। तो ऑथराइज भी हमारी कितनी हो जाएगी, फोर फिफ्टी हो जाएगी। अगर हमारी ऑथराइज पहले ही ज्यादा होती, मान लो पांच लाख होती, फिर तो पांच लाख ही आती, बट अगर इशूड सब्सक्राइब ऑथराइज से ऊपर चलेगी तो वो जा तो सकती नहीं ना, तो ऑथराइज उतने पे ही आ जाएगी जितनी इशूड सब्सक्राइब है। हम यही मानते हैं लीगल रिक्वायरमेंट सारी ऑथराइज की पूरी कर ली, जो आरओसी में फीस देनी थी, फॉर्म भरना था, वो सब आपने लीगल रिक्वायरमेंट्स पूरे करे हैं, ठीक है ना, यस सर। और फिर रिजर्व्स एंड सरप्लस में क्या क्या है, रिजर्व्स एंड सरप्लस में बेटा आपके पास सीआरआर तो आएगा नहीं, वो तो खत्म हो गया, जनरल रिजर्व आएगा नहीं, वो भी खत्म हो गया, सिक्योरिटीज भी हमें ट्वेंटी बचा है तो वो आ गया, और पीएनएल में बेटा आपका कितना था सर, छह लाख था, छह लाख में से हमने टू ट्वेंटी यूज कर लिया था हमारी एंट्री में, तो छह लाख में से टू ट्वेंटी माइनस हुआ तो कितना रह गया, थ्री एटी, सो ये फोर लाख आ गया और ये फोर लाख आपका दिख जाएगा, ठीक है ना। आ, और साथ में हम यही मानते हैं कंपनी ने सारी लीगल फॉर्मेलिटीज पूरी की, सारे रेजोल्यूशंस पास किए, लीगल रिक्वायरमेंट्स पूरी करी है बोनस की, और सारी लीगल फॉर्मेलिटीज ऑथराइज की भी पूरी करी है। ये आप नहीं भी लिखेंगे चलेगा, बट ये ऑटोमेटिक सी बात है, बट आप लिख देंगे बेटर रहेगा, लिख देंगे बेटर रहेगा, कंपल्शन नहीं मैं बोलूंगा इसे, ठीक है ना। एजम्पशन कोई ले रहे हैं वो एक अलग बात होती है, बट यहाँ पे आपके पास आप लिख देंगे हमेशा बेटर रहता है। तो ये क्वेश्चन आपका था जो हमने बोनस का देखा बेटा, ठीक है ना। वन मोर क्वेश्चन बेटा, एग्जाम का पांच नंबर का क्वेश्चन है। फॉलोइंग आइटम्स आपको ट्रायल बैलेंस में दे रखे हैं स्टार लिमिटेड के इकतीस मार्च के, एटी थाउजेंड शेयर टेन ईच वाले एट पेड अप से, कैपिटल रिजर्व में forty five thousand profit on sale of machinery का, revaluation of CRR security में जनरल रिजर्व और पीएनएल। एक अप्रैल को कंपनी ने फाइनल कॉल मंगाई टू की और सारा पैसा रिसीव हो गया, तो वही हो रहा है final call due and receive, final call. ये बेटा कंपनी में हमेशा क्वेश्चन भी करता है ताकि आप fully paid shares fully paid वालों को ही दे सकते हो ना, इसलिए।
ये पार्टली पेड को फुली पेड नहीं कन्वर्ट किया जा रहा बोनस कॉल, वो नहीं है, वो अगर होगा वो तो आसान है, फाइनल कॉल ड्यू किए, रिजर्व्स कम किए, आपके सिर्फ रिजर्व्स और एंट्री डल गई। ये है फुली पेड देने, उसके लिए पहले फुली पेड होने चाहिए, तो वो आपकी फाइनल कॉल मंगाई जा रही है। तो दो रुपए के हिसाब से कितनी बनी बेटा, eighty thousand into two sir one sixty. So final call to share capital one sixty, bank to share final call one sixty, आपके पास में वन लाख सिक्सटी थाउजेंड, ठीक है ना। अब यहां पर बेटा अगली चीज आती है, आपके शेयर सारे के सारे फुली पेड हो गए एटी थाउजेंड, यस सर। अब डिसाइड किया कि हम बोनस शेयर देंगे two for every five shares held, and इसके लिए मिनिमम रिडक्शन होगी फ्री रिजर्व में, तो ऑटोमेटिक सी बात है मिनिमम से मिनिमम ही करते हैं। सो एटी थाउजेंड पहले है और टू फॉर एवरी फाइव करना है, तो कितने हो गए सर, थर्टी टू थाउजेंड शेयर्स हो गए, और अमाउंट के हिसाब से बन गया तीन लाख बीस हजार। सो थ्री ट्वेंटी यूज करना है, पहले किसको, सी आर आर को सेवेंटी फाइव थाउजेंड, फिर आपके पास बेटा सिक्योरिटीज प्रीमियम कितना, sixty thousand, so seventy five thousand security premium sixty thousand, assuming obviously in cash, तो बात ही खत्म होगी, लिस्टेड अनलिस्टेड है तो इन कैश मानते हुए। फिर बेटा आपके पास में रिवैल्यूएशन आ सकता है, नो सर। अब बेटा कैपिटल रिजर्व इन कैश वाला है तो उसे यूज कर लेंगे फोर्टी फाइव थाउजेंड, जो ऑन सेल ऑफ मशीनरी है, बेचा है तो इन कैश हो गया तो वो यूज हो जाएगा, बाकी तो नॉन कैश हो गया। अकेला कैपिटल रिजर्व लिखा होता तो मैं नॉन कैश ही मानता, बट बता दिया इन कैश कितना तो वो यूज हो गया फोर्टी फाइव का कैपिटल रिजर्व, वो फ्री रिजर्व माना जा रहा है तो इसलिए यूज हो गया। और थ्री ट्वेंटी करना है तो बाकी कहां से आ गया, बाकी जनरल रिजर्व से आ जाएगा बेटा, हमें पीएनएल की जरूरत नहीं पड़ेगी, तो हमारा जनरल रिजर्व से आ गया balancing figure one forty. To bonus to share holder, bonus to share holder to equity share capital. So हम अपने पास में बेटा कैपिटल रिजर्व को फ्री रिजर्व मान रहे हैं जो इन कैश वाला है, और दूसरा हम यहाँ पे पीएनएल और जनरल रिजर्व की डिफरेंट कॉम्बिनेशन यूज कर सकते हैं, that is not a problem. So उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं आती है। सो ये एक पांच नंबर का क्वेश्चन पेपर में आपके सामने आया हुआ है, आसान सा क्वेश्चन था, बिल्कुल ही आसान सा क्वेश्चन था, लॉलीपॉप क्वेश्चन था, ठीक है ना। यस सर, ये क्वेश्चन भी हमारा हो जाता है, आपकी लास्ट एंट्री डल जाती है। नाउ बेटा एक छोटी सी सेबी की रेगुलेशन है टू नाइंटी फोर जो बोलती है कि कंपनी जब भी बोनस शेयर देने जाती है और आपके पास आपकी बैलेंस शीट में अगर मान लीजिए कोई कंपल्सरीली कन्वर्टिबल डेट दिख रहा है, मतलब डिबेंचर दिख रहे हैं जिनको आप थोड़े समय के बाद जाके उन्हें इक्विटी में कन्वर्ट करेंगे। आज आप अपने एग्जिस्टिंग इक्विटी शेयर होल्डर्स को बोनस शेयर देने जा रहे हैं, तो वो ये कहता है कि आपको आप बेसिकली क्या करना है, उतने रिजर्व्स एलोकेट कर देने हैं जिस दिन आप डिबेंचर्स को इक्विटी शेयर देंगे दो महीने बाद, उस दिन लगे तो उनको बोनस भी मिलेंगे। सो आज आपकी स्कीम है टू फॉर एवरी फाइव, वो तो आप अपने एग्जिस्टिंग वालों को दे रहे हैं। मान लो आपके कल के डिबेंचर वालों को दो महीने बाद जाके इक्विटी शेयर देने पड़ेंगे टेन थाउजेंड, तो उनको भी टेन थाउजेंड तो मिलेंगे मिलेंगे, साथ के साथ ten thousand two by five four thousand bonus share भी मिलेंगे मिलेंगे। और उसके लिए अगर आज आप ऑथराइज कैपिटल बढ़वानी पड़ रही है तो आज ही बढ़ाओगे, रिजर्व्स इतने आपके पास आज ही होने चाहिए। सो वो ये कहता है कंपनी bonus issue तभी करते इक्विटी वालों को only if it is made reservation of equity shares of the same class in favour of holder of outstanding compulsorily convertible instrument, और उन्हें कन्वर्जन के समय सेम टर्म्स और प्रोपोर्शन पे बोनस शेयर्स भी मिलेंगे। साथ के साथ 10,000 मेन शेयर्स, 4,000 से बोनस शेयर्स मिलेंगे मिलेंगे, ठीक है ना। और <coughs> बाकी पॉइंट्स तो मैं आपको वैसे सिखा ही चुका हूँ, ठीक है ना। <coughs> नेक्स्ट बेटा आपका टॉपिक आता है that is about the right issue. What is the right issue? Right issue होता है बेटा जब आप एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स को, आपको पैसा चाहिए कंपनी को, और वो एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर से पहले पूछ रहे हैं कि तुम शेयर्स खरीदना चाहते हो कि नहीं, तो उनको मौका दिया जा रहा है कि तुम कंपनी के शेयर्स खरीद सकते हो सस्ते दाम पे, उन्हें एक सस्ते दाम पे दिया जाता है मार्केट से। अब वहां पर उनके पास बेटा राइट होता है इस चीज का कि वो शेयर्स को खरीद भी सकते पैसे देके, या वो अपना हक किसी और को अगर बेचना चाहते हैं तो बेच भी सकते हैं उससे थोड़े से एक्स्ट्रा पैसे लेके। सो ये issue of rights to the company's existing share holders होता है, जिनके बेस पे वो एडिशनल शेयर्स खरीद सकते हैं सीधा कंपनी से इन प्रोपोर्शन अपनी एग्जिस्टिंग होल्डिंग के एक टाइम पीरियड के अंदर। जो इसमें प्राइस होता है बेटा हर शेयर का वो जनरली कम होता है मार्केट के दाम से, तो उन्हें सस्ते दाम पे दिया जाता है। मार्केट में अगर भाव मान लो पचास रुपए चल रहा है, आपको फोर्टी में ऑफर किया जाएगा, मतलब जनरली कम पे होगा, फोर्टी फोर्टी फाइव जैसे भी है, तभी तो आप कंपनी से लोगे, वरना तो आप मार्केट से नहीं ले लोगे। यस सर, राइट्स ऑफन ट्रांसफरेबल भी होते हैं, जिससे होल्डर उनको अपने पास मार्केट में ही बेच सकता है अपने हक को, क्योंकि अल्टीमेटली पैसे तो फोर्टी रुपीज है मान लो, देने तो पड़ेंगे, मेरे पास इतने पैसे नहीं कि मैं सारे शेयर खरीद सकूं, तो मैं कुछ खरीद सकता हूँ, कुछ का हक लेट से किसी और को बेच भी सकता हूँ और एक्स्ट्रा पैसे ले लेता हूँ, मेरा प्योर फायदा हो जाता है, ठीक है ना। अब यहाँ पे बेटा हमारा जो प्रैक्टिकल क्वेश्चन बनता है वो बनता है कुछ चीजों को लेके। एक वो पूछता है आपसे वैल्यू ऑफ राइट क्या होता है। नाउ वैल्यू ऑफ राइट का एक फॉर्मूला यहाँ पे cum right minus ex right, कि बेसिकली हम हक के नाम के जो अपना हक बेच रहे हैं उसके कितने पैसे लेंगे। अब वो निकालने के लिए हम एक सबसे पहले चीज निकालते हैं ex right value. Ex right value होता है बेटा आपका वेटेड एवरेज प्राइस, क्योंकि कुछ शेयर्स आज मार्केट में एक दाम पे चल रहे हैं, आपने कुछ नए शेयर कंपनी ने इशू कर दिए सस्ते दाम पे, तो दोनों को कंसीडर करके आपका बेसिकली एवरेज प्राइस अब कितना आ रहा है। तो लेट से अगर शेयर की फेस वैल्यू बेटा दस है, कम राइट प्राइस आज चल रहा है फिफ्टी और कंपनी ऑफर कर रही है अट्ठाईस में, और स्कीम लेके आई है वन फॉर एवरी टेन है, तो बेटा एक्स राइट प्राइस क्या हुआ, वेटेड एवरेज प्राइस। आज दस शेयर का मार्केट में दाम क्या चल रहा है पचास, so ten into fifty, number of shares कितने थे into cum right price, plus आपने कितने शेयर इशू करे कितने प्राइस में, सर हमने तो एक शेयर इशू करा अट्ठाईस रुपए में, तो right shares into right price हो गया, डिवाइडेड बाय टोटल कितने शेयर्स है, दस पहले थे एक और, तो ग्यारह शेयर्स हो गए, तो ग्यारह शेयर्स का एक एवरेज प्राइस कितना आया विच इज फोर्टी एट, और इसके बेस पे निकल जाएगा value of right which is fifty minus forty eight, cum right minus ex right. So वो आता है फिफ्टी माइनस फोर्टी एट दो रुपए, विच इंडिकेट्स कि जो भी पर्सन अपना हक बेच रहा है वो उससे दो रुपए हक के नाम के लेगा, जिससे होगा क्या, वो दस शेयर्स के बदले दे रहा है तो वो उससे बीस रुपए चार्ज करेगा। सो अगर वो कंपनी से खरीद रहा है सो अट्ठाईस रुपए देके कंपनी से खरीद लेगा, पर अपना हक अगर किसी और को बेच रहा है ना, वो पर्सन कंपनी को अट्ठाईस देगा और वो इसको बीस रुपए देगा।
इसको भी देगा ताकि उसको भी एवरेज कॉस्ट कितने की पड़ रही है, 48 की ही पड़ रही है, जिसको आप हक बेच रहे हो, जिससे इक्विलिब्रियम आता है, जिससे इक्विलिब्रियम आता है। सो एनीवन जो कंपनी की कंफर्म्ड अलॉटमेंट चाहता है एक शेयर की अट्ठाईस रुपए में, उसे बीस रुपए देने पड़ेंगे एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर को जिसके पास आज दस शेयर्स है, और जो अपना हक बेचने लगा है उस दूसरे पर्सन को जिसके बेस पे वो जाके एक शेयर खरीद सकता है। सो ये चीज आपके पास में आती है। हमें क्वेश्चन में जनरली वो पूछता है वैल्यू ऑफ राइट और एक पूछ लेता है कि जनरल एंट्री डालिए। सो वैल्यू ऑफ राइट बेटा आपके पास कैसे निकलता है, आरटीपी का क्वेश्चन है तो वो कर लेते हैं। कंपनी ने ऑफर करे नए शेयर्स बेटा हंड्रेड ईच वाले पच्चीस परसेंट प्रीमियम पे, तो दैट मीन्स वन ट्वेंटी फाइव पे, हंड्रेड वाला एक सौ पच्चीस पे। एग्जिस्टिंग होल्डर को बेसिस है बेटा वन फोर फाइव, कम राइट प्राइस दो सौ है, पूछ रहा है एक्स राइट वैल्यू कितनी और वैल्यू ऑफ राइट, तो एक्स राइट वैल्यू क्या हुई, एवरेज प्राइस। आज, आज पांच शेयर्स चल रहे हैं कितने रुपए में, दो सौ में, और एक शेयर नया कितने में इशू करने जा रहा हूं, एक सौ पच्चीस में, सौ वाला पच्चीस के प्रीमियम पे ना, तो एक सौ पच्चीस पे। सो पांच शेयर दो सौ पे चल रहे हैं, एक नया शेयर एक सौ पच्चीस पे किया, तो टोटल छह शेयर्स का एवरेज प्राइस कितना हुआ, वो आया one eighty seven point five. This is ex right value. पांच शेयर्स का प्राइस दो सौ चल रहा है, एक नया शेयर वन ट्वेंटी फाइव पे इशू किया, सौ वाला पच्चीस पे, तो आपके टोटल छह शेयर्स का एवरेज प्राइस कितना हुआ। और वैल्यू ऑफ राइट क्या हो गया बेटा, cum right minus ex right which is साढ़े बारह रुपए। So that means value of right which is cum right minus ex right twelve point five. और एक आता है बेटा इसमें क्वेश्चन एक, जहां पे वो जनरल एंट्री पूछ रहे थे। बेटा जनरल एंट्री कंपनी के केस में तो बड़ी क्लियर है, कंपनी तो जितने में इशू करे थे पिछले में एक सौ पच्चीस था, कंपनी को वन ट्वेंटी फाइव मिलेंगे, चाहे वो एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर थे, चाहे एग्जिस्टिंग ने अपना किसी और को बेचा था वो दे, कंपनी को तो वही मिलेगा ना। सो कंपनी के शेयर कैपिटल मान लीजिए ट्वेंटी फाइव थाउजेंड शेयर है टेन ईच वाली, उन्होंने राइट शेयर इशू करे वन फॉर एवरी फोर है पार पे ही, मतलब दस वाला दस पे, एज्यूम करो सबने एक्सेप्ट कर लिया Right issue और सारे पैसे मिलके एंट्री डालो, तो कितने शेयर इशू कर रही है कंपनी, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड है, वन फॉर एवरी फोर के हिसाब से कितने बने बेटा, वन फॉर एवरी फोर है बेटा, वन फॉर एवरी फोर है, तो सिक्स टू फाइव जीरो शेयर्स बने, कितने बने, सिक्स टू फाइव जीरो शेयर्स। और सिक्स टू फाइव जीरो शेयर्स किस प्राइस पे इशू कर रहे हो, दस वाला दस पे, प्रीमियम पे भी नहीं है यहाँ तो। सो सिंपल एंट्री क्या आ गई, बैंक टू शेयर कैपिटल जो बचपन में सीखते, six two five zero into ten, six two five zero into ten, तो नॉर्मल जनरल एंट्री आपके पास आ जाएगी। और अगर प्रीमियम होता है दस वाला बारह पे लेट से, या पिछले में था सौ वाला एक सौ पच्चीस, तो उतना शेयर कैपिटल प्रीमियम हो जाता है। तो क्वेश्चन इसमें दो पूछे जाते हैं Right issue में, दोनों क्वेश्चन हमने टाइप के कर लिए, तो बोनस भी हो जाता है, Right issue हो जाता है, चैप्टर खत्म हो जाता है। बस सर इतने ही। बेटा पांच नंबर का क्वेश्चन आता है, बेसिक जनरल एंट्रीज है वो हमने सारी सीख ली, कैलकुलेशन हमने सीख ली, यही इस चैप्टर के अंदर में करना है, इससे ही आपका चैप्टर पूरे का पूरा क्या होता है, रिवाइज हो जाता है बेटा। सो होपफुली आप लोगों को अपने पास में ये चैप्टर अच्छे से रिवाइज हो गया होगा। मिलेंगे आप अगली वीडियो में बेटा, तब तक के लिए take care and bye bye.